Hey guys, this is SK and welcome into your own channel MyLive Trading. So guys, master series का आज सबसे अहम पार्ट है कैंडलस्टिक पैटर्न का। आज हम सारे कैंडलस्टिक पैटर्न इसमें देख लेंगे, इसके बाद मैं कोई वीडियो नहीं बनाऊंगा कैंडलस्टिक पैटर्न की एंड आपको बहुत डीप में नॉलेज देने वाला हूं, तो प्लीज़ टाइम लेके देखना, वीडियो को पूरा देखना। एंड ये जो मैंने पीडीएफ बनाई है आप लोग के लिए बनाई है, ये ग्रुप में मैं शेयर कर दूंगा, ठीक है। सो प्लीज़ टेलीग्राम ग्रुप अगर नहीं ज्वाइन किया है तो ज्वाइन कर लो, वहाँ पे बहुत सारी अपडेट्स मैं देता रहता हूँ रेगुलर, ठीक है। आपका सबसे फर्स्ट पॉइंट जो है वो कॉन्टैक्ट का वो टेलीग्राम ही है, तो टेलीग्राम अभी के अभी ज्वाइन कर लो। एंड ये वीडियो बनाने में बहुत टाइम लगा है मुझे ये पीडीएफ बनाने में, तो प्लीज़ अगर आपको अच्छा लगे वीडियो तो प्लीज़ लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना एंड बेल आइकन को प्रेस कर लेना ताकि लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले आपको मिले। एंड जो भी आपके डाउट्स लगे इस वीडियो में वो कमेंट सेक्शन में मुझे जरूर पूछना। सबसे पहला है guys bullish and bearish candle. तो ये बहुत सारे मेंबर को सबको पता होगा कि जो ग्रीन कैंडल है उसको हम बुलिश कैंडल कहते हैं और जो रेड कैंडल है उसको हम बीरिश कैंडल कहते हैं। सबको ये भी पता है कैसे ये स्टार्ट होती है। जो ग्रीन कैंडल होती है वो ओपन जो है नीचे से होती है और जाती है ऊपर तक, तो उसका ओपनिंग नीचे से होता है, क्लोजिंग ऊपर होता है, लो नीचे होता है और हाई ऊपर होता है, ठीक है। ये चीज़ें मैं ऑलरेडी कई बार बता चुका हूँ, तो कम कम टाइम में मैं आपको बताऊंगा, ठीक है। ऐसे ही जो रेड कैंडल होती है वो ओपन ऊपर होती है, ठीक है, और क्लोजिंग उसका नीचे होता है, लो उसका नीचे होता है, हाई उसका ऊपर होता है। ये आपको सबको पहले से पता होना चाहिए, ठीक है। तो सबसे पहले हम देखते हैं बीरिश कैंडल गाइस। ये जो दो कैंडल हैं हैंगिंग मैन और शूटिंग स्टार, ये बीरिश कैंडल होती हैं। मतलब ये ट्रेंड जब रिवर्स होता है, अप ट्रेंड से डाउनवर्ड डायरेक्शन में जब ट्रेंड रिवर्स होता है, ठीक है, बुलिश ट्रेंड से बीरिश ट्रेंड जब होता है तो ये उसको इंडिकेट करती हैं। ये ऑलरेडी मैं आपको बता चुका हूं एक वीडियो के थ्रू, लेकिन आज मैं इस वीडियो में आपको बहुत अच्छे तरीके से बताने वाला हूं, क्योंकि ये जो दो कैंडल हैं, एक आपका हैंगिंग मैन, एक शूटिंग स्टार और एक हैमर और इन्वर्टेड हैमर, ये जो चार मैंने कैंडलस्टिक पैटर्न आपको पहली वीडियो में बताए थे, ये बहुत अहम है और इनकी मदद से आप बाकी सारे कैंडलस्टिक पैटर्न इजीली याद कर पाओगे और इजीली उनको इम्प्लीमेंट कर पाओगे, ठीक है। तो इसको मैं दोबारा से बता देता हूँ। सबसे पहले आप ये समझ लो कि ये हैंगिंग मैन और शूटिंग स्टार दोनों बीरिश कैंडल है, बीरिश कैंडलस्टिक पैटर्न है, मतलब ये अप ट्रेंड से डाउन ट्रेंड को इंडिकेट करते हैं, ठीक है। अब हैंगिंग मैन इस तरह का दिखता है आपको, जिसका जो बॉडी पार्ट है वो बहुत छोटा है और शैडो पार्ट है वो बहुत बड़ा है, इस पे ऊपर थोड़ी बहुत बिक हो सकती है, ठीक है। ये जब एक अप ट्रेंड में और कहीं पे हमको दिखाई देती है, जैसा कि यहाँ पे मैंने आपको बना के दिखाया है, उसके बाद आपको एक डाउनवर्ड डायरेक्शन का इंडिकेशन देती है। तो जब भी आपको एक अप ट्रेंड के बाद ये हैंगिंग मैन मिले तो आपको डाउनवर्ड डायरेक्शन की ट्रेड वहां पे प्लेस करनी है। ये सारी चीज़ें मैं ऑलरेडी आपको बता चुका हूं गाइस, लेकिन बहुत सारी चीज़ें इस कैंडलस्टिक वीडियो में ऐसी है जो आपको नहीं पता है, और ऐसी चीज़ें मैं आपको आज बताऊंगा जिससे आपको बाकी के कैंडलस्टिक पैटर्न अपने आप समझ में आ जाएंगे।
ठीक है। ऐसे ही शूटिंग स्टार इसका जस्ट उल्टा होता है, ये भी एक अप ट्रेंड में जब ऊपर जाके कहीं पे बनता है तो वहां से एक ट्रेंड रिवर्सल का इंडिकेशन हमको मिलता है और वहां से हमको सिर्फ और सिर्फ डाउनवर्ड डायरेक्शन की ट्रेड जो है प्लेस करनी होती है। गाइस ये hanging man and shooting star अच्छे से याद कर लो क्योंकि ये आगे बहुत यूज होने वाले हैं और जितने भी पैटर्न्स हैं वो इनसे बनते हैं, ठीक है। तो इन दोनों को अच्छे से याद कर लो। सो नेक्स्ट पैटर्न है गाइस हमारा बीरिश इंगल्फिंग। अब बीरिश इंगल्फिंग का मतलब क्या होता है पहले मैं आपको हिंदी में बता दूं। इंगल्फ का मतलब होता है किसी चीज को कवर कर लेना या फिर आप ऐसा समझो खा जाना, ठीक है। तो यहाँ पे आपको जो रेड कैंडल है वो ग्रीन कैंडल को पूरी तरह से खा गई, ठीक है, यानी पूरी तरह से उसको कवर कर लिया, इसको हम बोलते हैं इंगल्फ करना, ठीक है। ये सेम आपके एक अप ट्रेंड में मिलता है पैटर्न और अप ट्रेंड के बाद जब कहीं पे भी आपको बीरिश इंगल्फिंग कैंडल पैटर्न मिले उसके बाद आपको डाउनवर्ड डायरेक्शन की ट्रेड जो है प्लान करनी है। अब आपको एक और चीज़ मैं आपको बता दूं, मैंने आपको थोड़ी देर पहले ही बताया था कि हैंगिंग मैन और शूटिंग स्टार कितना ज़रूरी है। चलिए उसको थोड़ा सा डिटेल में यहाँ पे देखते हैं। इस कैंडल को अगर मैं यहाँ पे मार्क करूँ, ये सारे कैंडलस्टिक पैटर्न काम कैसे करते हैं ये आपको आज समझ में आ जाएगा, ठीक है। यहाँ पे देखिए, इसको मैं अगर ऐसे मार्क करूँ और इसका ये यहाँ पे मार्क करूँ, राइट। अब आप एक चीज़ देखो कि ये जो कैंडल है, ये जो दोनों कैंडल है, इन दोनों कैंडल का अगर मैं एक एक सिंगल कैंडल बनाऊं तो ये कैसे काम करेगा। देखिए ये मार्केट यहाँ तक गया, ठीक है, यहाँ तक गया, ये ये जो दोनों के का जो हाई है यहाँ तक है, ठीक है, उसके बाद यहाँ तक आया मार्केट, नीचे यहाँ इसका विक है। तो अगर ये इस रेड कैंडल में से ये मैं ग्रीन पार्ट हटा दूं, ठीक है, ये जो ग्रीन का कैंडल है ये मैं हटा दूं तो कितना बचेगा मेरा, नीचे इधर विक बचेगा और इधर ये जो है इतना ये बचेगा, ठीक है, ऐसे कुछ ये बचेगा, ठीक है। तो ये कौन सी कैंडल हो गई गाइस, ये हो गई अगेन मेरी शूटिंग स्टार, ठीक है। तो हमेशा ये आप याद रखो, hanging man, shooting star, hammer और इन्वर्टेड हैमर, ये चार पैटर्न ऐसे हैं जो आपको हर जगह देखने को मिलेंगे, हर जगह, ठीक है। किसी भी कैंडलस्टिक पैटर्न पे आप ये अप्लाई कर सकते हो और ये जो चार पैटर्न है बहुत ज़्यादा यूज होते हैं, इन्हीं की हेल्प से आप सारे पैटर्न ड्रॉ कर सकते हो। तो बीरिश इंगल्फिंग का मतलब आपको समझ में आ गया, जब आपकी एक बीरिश कैंडल बुलिश कैंडल को इंगल्फ कर जाए, मतलब पूरा उसको कवर कर ले, उसको हम बोलते हैं बीरिश इंगल्फिंग कैंडल। और ये सेम पैटर्न में मिलती है, एक अप ट्रेंड में वहां पे आपको एक बीरिश इंगल्फिंग कैंडल मिलेगी, तो वहां पे आपको एक डाउनवर्ड डायरेक्शन का इंडिकेशन जो है मिलेगा। इन दोनों कैंडल को अगर हम कंबाइन करते हैं तो अगेन एक शूटिंग स्टार बनेगा और शूटिंग स्टार आपको पता है, शूटिंग स्टार अगेन आपको एक डाउन सिग्नल देता है। क्लियर है? चलिए नेक्स्ट है गाइस बीरिश हरामी कैंडल। तो बीरिश हरामी कैंडल अगेन एक बीरिश कैंडल है, ठीक है। और ये बनती कैसे है कि एक आपका बुलिश कैंडल के बाद अगर एक गैप डाउन लेके रेड कैंडल बन रही है, छोटी कैंडल जो कि उस बुलिश कैंडल के अंदर ही है, यहाँ पे देखिए ये मेरी बुलिश कैंडल यहाँ पे ओपन हुई, यहाँ पे क्लोज हुई और ये गैप डाउन लेके उसी के बीच में है, तो इसको हम बोलते हैं बीरिश हरामी कैंडल। अगेन ये एक आपको अप ट्रेंड में मिलेगी और अप ट्रेंड के बाद आपको जब भी ये बीरिश हरामी कैंडल मिलेगी तो आपको यहाँ पे डाउनवर्ड डायरेक्शन का इंडिकेशन जो है ये देती है और यहाँ पे आपको सेम तरह से ट्रेड करना है। नेक्स्ट है गाइज डार्क क्लाउड कवर, ठीक है। अब यहाँ पे क्या होता है कि अगर आपका एक बुलिश कैंडल बन रहा है और एक जो रेड कैंडल है उसके बाद बन रही है वो गैप अप लेके बन रही है, मतलब यहाँ पे देखिए ये एक आपका बुलिश कैंडल है और उसके बाद यहाँ पे गैप अप होके यहाँ पे जो ग्रीन कैंडल है उसका क्लोजिंग यहाँ हुआ, लेकिन गैप अप लेके रेड कैंडल यहाँ से ओपन हुई, तो गैप अप लेके अगर वो कैंडल इस ग्रीन कैंडल का 50% लेवल तक आ जाती है, यहाँ पे देखिए 50% लेवल तक आ जाती है और उसके नीचे क्लोज होती है, तो उसको हम बोलते हैं डार्क क्लाउड कवर, ठीक है। अगेन ये पैटर्न भी एक बीरिश पैटर्न है, तो यहाँ पे भी आपको डाउनवर्ड डायरेक्शन का सिग्नल मिलता है, ठीक है। ये पीडीएफ मैं शेयर कर दूंगा तो आपको इजी रहेगा रिमेंबर करने में। चलिए नेक्स्ट देखते हैं हम बीरिश पैटर्न में और क्या क्या है। तो यहाँ पे एक और पैटर्न है जिसको हम बोलते हैं ट्वीजर टॉप। ट्वीजर टॉप में क्या होता है गाइस, जो आ, एक बुलिश ट्रेंड में जब आपकी एक ग्रीन और एक रेड कैंडल बनती है, उसके बाद अगर उनका जो टॉप है, जो हाई है, वो सेम है, जैसा यहाँ पे आप देख रहे हो दोनों का हाई जो है बिल्कुल सेम है, अगर उनका सेम हाई है और वो जो है एक अप ट्रेंड के बाद बनती है तो वहाँ पे उनको बोलते हैं ट्वीजर टॉप, और उसका भी सेम काम होता है एक डाउनवर्ड डायरेक्शन का सिग्नल आपको देना। ये जो रेड कैंडल है इसकी क्लोजिंग कहीं भी हो सकती है, लेकिन इस जो ये जो बुलिश कैंडल है इसकी ओपनिंग के आसपास हो या थोड़ा बहुत इधर उधर हो तो चलेगा, लेकिन ज़्यादा छोटी बनेगी तो फिर वो हैंगिंग मैन की तरह काम करेगी, ठीक है। तो ट्वीजर टॉप का भी सेम यही काम है। नेक्स्ट है गाइस इवनिंग स्टार, ठीक है। तो उसमें क्या है, एक आपका बुलिश कैंडल फॉर्म हुआ, उसके बाद गैप अप लेके एक बीरिश कैंडल बनी, फिर गैप डाउन लेके एक और बीरिश कैंडल बनी। तो अगर इस तरह की कैंडल बनी कि एक ग्रीन कैंडल बनी, उसके बाद एक फिर रेड कैंडल बनी गैप अप लेके, ठीक, फिर गैप डाउन लेके एक रेड कैंडल बनी, तो इस टाइप के फॉर्मेशन को हम बोलते हैं इवनिंग स्टार। यहाँ पे आपको evening star again same pattern में मिलेगा, अप ट्रेंड में मिलेगा, और अप ट्रेंड के बाद अगर आपको ये इवनिंग स्टार का पैटर्न आपको दिखाई देता है तो उसके बाद आपको इंडिकेशन मिलता है डाउनवर्ड डायरेक्शन की ट्रेड का। बहुत ही अच्छे तरीके से मैं समझा रहा हूँ, इतने पैटर्न अगर आप 10 वीडियो 25 वीडियो देखोगे तो आपको समझ में नहीं आएगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट पैटर्न देखते हैं। ये पीडीएफ मैं शेयर कर दूंगा तो आपको ईजी रहेगा याद करने में, ठीक है, या फिर वीडियो आप बार बार देखोगे तो आपको समझ में आ जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट पैटर्न है गाइज थ्री इनसाइड डाउन। देखो ये मैंने फिर से एक्स्ट्रा बनाया था, ये बताना नहीं चाह रहा था मैं क्योंकि बहुत ज़्यादा कैंडलस्टिक पैटर्न है, बट क्यों, क्योंकि ये कुछ रिलेट करता है इसलिए। यहाँ पे देखिए थ्री इनसाइड डाउन कैंडल किस तरह की बनती है कि अगर एक ग्रीन कैंडल बनी, उसके बाद गैप डाउन लेके एक रेड कैंडल बनी, और फिर एक रेड कैंडल बनती है जिसका क्लोजिंग जो है, जिसका क्लोजिंग ये बुलिश कैंडल के नीचे हो, ठीक है। यहाँ पे देखिए ये मेरी एक रेड ग्रीन कैंडल बनी, उसके बाद यहाँ पे देखिए ये गैप डाउन लेके एक रेड कैंडल बनी, और फिर एक रेड कैंडल बनी जो कि यहाँ पे इस बुलिश कैंडल के नीचे यहाँ पे नीचे यहाँ पे क्लोज हो रही है। तो इस तरह की जब भी कैंडल बनती है उसको हम बोलते हैं थ्री इनसाइड डाउन। और अगर इन तीनों कैंडल को मैं कंबाइन करूंगा तो अगेन मेरा ये एक शूटिंग स्टार बन जाएगा। और शूटिंग स्टार कैसे काम करता है आपको पता है, शूटिंग स्टार एक अप ट्रेंड में कहीं पे मिलता है, उसके बाद डाउनवर्ड डायरेक्शन का हमको सिग्नल यहाँ पे मिलता है। चलिए ये हो गए गाइज हमारे बीरिश कैंडलस्टिक पैटर्न। अब हम देखते हैं बुलिश कैंडलस्टिक पैटर्न में कौन कौन से हैं। ठीक है, तो बुलिश में सबसे पहले आपको मैं ऑलरेडी बता चुका हूँ, हैमर है, इन्वर्टेड हैमर है, कैसे काम करता है सबको पता है। डाउन ट्रेंड में अगर आपको कहीं पे भी हैमर दिखाई देता है और उसके बाद आपको एक ग्रीन कैंडल फॉर्म होती दिखती है तो आपको एक अपवर्ड डायरेक्शन का सिग्नल मिलता है। इजीली बहुत अच्छे तरीके से मैंने आपको पिछली वीडियो में बताया है। सेम अगर इन्वर्टेड हैमर है तब भी वो वैसे ही काम करता है। एक डाउन ट्रेंड में आपको इन्वर्टेड हैमर दिखा और जैसे ही वो हैमर के बाद आपको एक ग्रीन कैंडल फॉर्म होती दिखाई देती है, आपको एक अप ट्रेंड का सिग्नल वहां पे मिल जाता है। अब यहाँ पे again guys bullish candlestick pattern में आपके हैमर और इन्वर्टेड हैमर बहुत अहम रोल प्ले करते हैं, जैसा कि हमारा बीरिश में शूटिंग स्टार और हैंगिंग मैन काम कर रहे थे। ठीक है, तो इनको और डिटेल में देखते हैं, चलिए। ठीक है, नेक्स्ट देखते हैं मेरा अगेन बुलिश इंगल्फिंग। तो यहाँ पे बुलिश इंगल्फिंग जो हम बीरिश इंगल्फिंग में देख रहे थे उसका जस्ट अपोजिट है। इसमें क्या है कि एक रेड कैंडल फॉर्म होती है और उस रेड कैंडल को एक ग्रीन कैंडल पूरा इंगल्फ कर लेती है। बुलिश हरामी कैंडल में है, उस पर क्या था कि एक ग्रीन कैंडल के बाद गैप डाउन लेके जो है बीरिश कैंडल बन रही थी, और यहाँ पे क्या है एक बीरिश कैंडल के बाद गैप डाउन लेके आपकी बुलिश कैंडल बन रही है। तो सेम चीज़ है, ये डाउन ट्रेंड में अगर आपको यहाँ पे इस तरह का फॉर्मेशन दिखता है जिसको हम बुलिश हरामी बोलते हैं, वो वहाँ पे आपको अप ट्रेंड का सिग्नल देता है। ये कैंडलस्टिक पैटर्न याद रखो बस, ठीक है, याद करने से ही आपको इजी रहेगा और आप इजीली ट्रेड कर पाओगे। नेक्स्ट है गाइस पियर्सिंग पैटर्न। तो इसमें क्या है कि अगर एक रेड कैंडल फॉर्म होती है, ठीक है, और रेड कैंडल होने के बाद अगर एक ग्रीन कैंडल फॉर्म होती है जो कि गैप डाउन लेके, जैसे यहाँ पे ये कैंडल रेड फॉर्म हुई, उसके बाद गैप डाउन, यहाँ पे देखिए जो ग्रीन कैंडल की ओपनिंग है वो गैप डाउन से हुई है, और अगर ये रेड कैंडल का 50% कवर कर लेती है, जैसे यहाँ पे ये जो 50% है रेड कैंडल का, इसको अगर कवर कर लेती है तो आपको ये पियर्सिंग पैटर्न मिलता है, जिसका इंडिकेशन अगेन एक अप ट्रेंड। यहाँ पे भी देखिए एक डाउन ट्रेंड में आपको पियर्सिंग पैटर्न मिला और उसके बाद आपको एक अप सिग्नल यहाँ पे देखने को मिलेगा। ठीक है, ये बहुत क्लियर चीज़ें मैं बता रहा हूँ क्योंकि ज़्यादा चीज़ें बताने की ज़रूरत नहीं है, सब कुछ पैटर्न्स यहाँ पे मैंने ड्रॉ करके रखे तो आपको ईजी है आ, समझने में। ठीक है, नेक्स्ट देखते हैं हम guys tweezer bottom. Again tweezer bottom जो है ट्वीजर टॉप का जस्ट अपोजिट है, ये एक बुलिश पैटर्न है। और यहाँ पे क्या होता है, जो आपका एक बीरिश कैंडल है और एक बुलिश कैंडल है, मतलब रेड और ग्रीन कैंडल है, उनका जो लो है, जो लो है वो जो है वो सेम होना चाहिए। तो यहाँ पे देखिए दोनों का ये जो लो है ग्रीन कैंडल का और रेड कैंडल का, दोनों का अगर सेम मिलता है तो आपको वहाँ पे अगेन आपको ट्वीजर बॉटम पैटर्न मिलता है। और यहाँ पे जब भी एक डाउन ट्रेंड में आपको ये पैटर्न मिले तो आपको एक अप ट्रेंड का सिग्नल वहाँ पे मिलता है। नेक्स्ट है guys morning star. Morning star में क्या है कि एक आपकी बेरिश कैंडल है, उसके बाद गैप डाउन लेके एक बुलिश कैंडल बनी और फिर गैप अप लेके एक और बुलिश कैंडल बनी, तो उसको हम बोलते हैं मॉर्निंग स्टार। ठीक है, ये पैटर्न बहुत इजी है याद रखना। आप एक दो बार वीडियो देखोगे या फिर इस चार्ट को देखोगे तो आपको समझ में आ जाएगा। अगेन गाइज ये एक डाउन ट्रेंड में फॉर्म होती है और डाउन ट्रेंड में जब भी आपको एक मॉर्निंग स्टार मिले तो आपको एक अप ट्रेंड का सिग्नल यहाँ पे देखने को मिलता है। ठीक है, मैं ये रिमूव कर देता हूँ। ठीक है, चलिए नेक्स्ट देखते हैं हम। अब यहाँ पे थ्री इनसाइड अप, जो कि थ्री इनसाइड डाउन का जस्ट अपोजिट है। यहाँ पे आपको तीन कैंडल मिलती हैं, एक रेड, ठीक है, यानी बीरिश कैंडल, उसके बाद थोड़ा सा गैप अप लेके अगर आपको एक ग्रीन कैंडल बनती है और फिर एक और ग्रीन कैंडल बनती है, लेकिन इस ग्रीन कैंडल का जो क्लोज है वो इस रेड कैंडल के ओपनिंग से ऊपर होना चाहिए। तो यहाँ पे कहीं पे रेड कैंडल की ओपनिंग हुई थी और ग्रीन कैंडल की ओपनिंग इससे ऊपर है। अगर इन तीनों कैंडल को हम कंबाइंड करें तो यहाँ पे ये आपका एक हैमर बन जाता है। और हैमर आपको पता ही है कैसे ट्रेड करते हैं, डाउनवर्ड डायरेक्शन में जब भी हमको हैमर यहाँ पे कहीं पे देखने को मिलता है तो वहाँ पे हमको अप डायरेक्शन का सिग्नल मिलता है और अप डायरेक्शन में हम ट्रेड जो है प्लेस करते हैं। चलिए अब कुछ कैंडल गाइस ऐसी होती हैं जो कि बहुत सर्टेनिटी के साथ हमको इंडिकेशन देती हैं, सिग्नल देती हैं, जिसमें से दो हैं bearish marubozu and bullish marubozu. ये ऑलरेडी मैं आपको बता चुका हूं, बट दोबारा से फिर बता देता हूं कि बुलिश और बीरिश मारूबोजू कैंडल वो कैंडल होती है जो थोड़ी बड़ी होती है, बॉडी पार्ट उसका बहुत ज़्यादा बड़ा होता है एंड उसमें कोई भी शेडो नहीं होती है। ठीक है, अगर ये कहीं बीच में बनती है तो ये ट्रेंड को कंटिन्यू करती है। अगर ये कहीं पे एक लास्ट में मिलती है, जैसा कि यहाँ पे ये रेड कैंडल ना होके यहाँ पे अगर ये ग्रीन कैंडल होती तो ये हमारा एक अप ट्रेंड का रिवर्सल होती। ठीक है, लेकिन यहाँ पे क्योंकि ये रेड कैंडल है, इसका मतलब क्या है कि ये बीरिश मारूबोजू है और यहाँ पे ट्रेंड जो है अभी और कंटिन्यू करेगा डाउनवर्ड डायरेक्शन में। सेम यहाँ पे ये ऑलरेडी मैं बता चुका हूँ पिछली वीडियो में, तो वो जाके देखोगे आपको और अच्छे से समझ में आ जाएगा। ठीक है, यहाँ पे देखिए ये ग्रीन कैंडल जो है मारूबोजू कैंडल है। ठीक है, ये यहाँ पे क्या बता रही है कि अभी ट्रेंड और कंटिन्यू करेगा ऊपर। तो ये भी बहुत ईजी है, पिछली वीडियो में मैंने और डिटेल में बताया है, तो प्लीज जाके देखो, अच्छे समझ में आ जाएगा। ठीक है, चलिए अब हम नेक्स्ट चलते हैं। गाइज ये कैंडलस्टिक पैटर्न की जो वीडियो है बहुत डिटेल में मैं बता रहा हूँ, आपको हजार वीडियो देखने की जरूरत नहीं पड़ेगी। ठीक है, नेक्स्ट है गाइज अनसर्टेनिटी कैंडल। तो अनसर्टेनिटी का मतलब क्या है, इनडिसीजन कैंडल, जो कि हम बोलते हैं डोजी। ठीक है, लास्ट वीडियो में मैंने आपको बताया था doji star and long leg doji and dragon fly doji, ये तीनों मैंने बताए थे। डोजी जब भी आपको मिले तो आप उसको इग्नोर करो। डोजी का मतलब ये है कि वो इंडिसीजन कैंडल है, वहां पे पता ही नहीं चलता है कि मार्केट अप जाएगा या डाउन जाएगा। तो जब भी आपको डोजी मिले वहां पे अपना ट्रेड नहीं करना है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट और देखते हैं अनसर्टेनिटी कैंडल में और क्या है। ठीक है, यहाँ पे नेक्स्ट है गाइस आपका bearish spinning top and bullish spinning top. ये जस्ट एक डोजी का ही पार्ट है। इसमें क्या है कि थोड़ा सा बॉडी पार्ट होता है। यहाँ पे देखिए ये डोजी जैसा ही है, ठीक है, बिल्कुल डोजी जैसा ही है, लेकिन यहाँ पे इसकी बॉडी थोड़ी सी है। तो स्पिनिंग टॉप जो बीरिश हो बुलिश हो, अगर रेड है तो उसको बीरिश बोलेंगे और अगर ग्रीन है तो उसको बुलिश बोलेंगे। तो यहाँ पे थोड़ा सा बॉडी पार्ट होता है। अगेन ये भी एक इनडिसीजन कैंडल होती है जिसको हम ट्रेड यहाँ पे नहीं करते हैं। नेक्स्ट है गाइस कंबाइंड पैटर्न। तो मैंने आपको पहले ही बता दिया कि बीरिश इंगल्फिंग को अगर आ, हम कंबाइंड करें तो वो आपका एक शूटिंग स्टार बन जाता है एंड बुलिश इंगल्फिंग को हम कंबाइंड करें तो वो एक हैमर बन जाता है। हैमर का काम आपको पता है डाउन ट्रेंड में काम आता है, उसके बाद अप ट्रेंड हमको देता है and shooting star up trend के बाद हमको यहाँ पे एक डाउन ट्रेंड का सिग्नल देता है। तो ये कंबाइंड आपको मैं पहले ही बता दिया। नेक्स्ट दो और कंबाइंड पैटर्न देखते हैं। पहला है पियर्सिंग पैटर्न जो कि एक मेरा बुलिश पैटर्न है और इन दोनों को अगर मैं कंबाइंड करूं तो आपका एक हैमर कैंडल बनता है। हैमर कैंडल का आपको काम पता ही है कि एक डाउन ट्रेंड में अगर आपको एक हैमर बनती है उसके बाद आपको एक अप ट्रेंड का सिग्नल मिलता है, ठीक है। सेम नेक्स्ट है डार्क क्लाउड कवर, ये आपका एक बीरिश पैटर्न है। इन दोनों को अगर कंबाइंड करूंगा तो आपका एक शूटिंग स्टार बनेगा और शूटिंग स्टार को आपको पता है कैसे ट्रेड करना होता है। एक अप ट्रेंड में जब एक शूटिंग स्टार आपको देखने को मिलता है तो आपको डाउनवर्ड डायरेक्शन का सिग्नल मिलता है। गाइज मोस्टली जितने पैटर्न हैं मैं सारे आपको बता चुका हूं, ठीक है। कंबाइंड, अनसर्टेन और बुलिश, बीरिश सारे पैटर्न मैं आपको बता चुका हूं। प्लीज अगर आपको कोई भी पैटर्न समझ में नहीं आता कमेंट सेक्शन में मुझसे पूछो, या फिर इनके अलावा भी कुछ पैटर्न्स और भी हैं जो अभी तक मैंने यहाँ इस वीडियो में कवर नहीं किए। लेकिन अगर आप ये चार pattern shooting star, hammer, hanging man and inverted hammer ये याद रखोगे तो सारे पैटर्न इन्हीं से बन जाएंगे, ठीक है। ये मेन पैटर्न्स हैं कैंडलस्टिक पैटर्न और इनकी हेल्प से आप सारे पैटर्न्स जो है इजीली बना लोगे, ठीक है। तो आई होप आपको ये सारे पैटर्न अच्छे से समझ में आ गए होंगे। नहीं आते तो कमेंट सेक्शन में बार बार पूछो, मैं बताऊंगा। और अगर आपको अगेन फिर से एक और वीडियो चाहिए कैंडलस्टिक पैटर्न की तो मैं फिर मैं बना दूंगा, ठीक है। प्लीज़ वीडियो लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, बेल आइकन को प्रेस कर लेना एंड टेलीग्राम जरूर ज्वाइन कर लेना, क्योंकि यहाँ पे टेलीग्राम पे मैं ये पीडीएफ शेयर करूँगा, ठीक है। गाइस जिन लोग के पास ट्रेडिंग अकाउंट नहीं है प्लीज़ ट्रेडिंग अकाउंट के लिए लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में डाल दी है, प्लीज़ जाके ट्रेडिंग अकाउंट बना लो और उसके बाद साथ में ट्रेडिंग कर सकते हो, ठीक है। So thank you so much guys, I will see you in the next video.